हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग SUKAN MALAYSIA T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर KEDA VS NEGERI SEMBILAN के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार क्या कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ से के सी ए वुमेन्स टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे, ऐसे जिम्बाब्वे टी टेन के वीडियोज मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक में कुछ दिक्कत आती है, लिंक वर्क नहीं करती, तो आप टेलीग्राम में जाकर सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में ग्यारह बजकर तीस मिनट पर Y K M Y S D cricket oval Bangi Malaysia में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली पिच है, बहुत ही ज़बरदस्त रन बनते हैं, तो यहाँ से 150 के प्लस या फिर 200 तक भी स्कोर जा सकता है। रिकॉर्ड चेजिंग रिकॉर्ड में अभी तक पिछली टूर्नामेंट में 24 मैच खेली गई थी, जहाँ पर 10 और 12, तो इक्वली आंकड़े इतना कुछ खास नहीं है। हालांकि फिर भी टॉस जीतकर पहले टीम बल्लेबाजी करना पसंद करती है। सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम के डी एच की, तो फिरदौस अशरी और यहाँ से आरिफ यूसुफ दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। देखो आ, कुछ प्लेयर्स है जो कि अलग-अलग क्लब से आ रहे हैं, तो बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे होने की संभावना बहुत ज़्यादा है, लेकिन मेरे ख्याल से यहाँ से फिरदौस अशरी और यहाँ से आरिफ यूसुफ दोनों ओपनिंग करवाने चाहिए। अशरी की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त प्लेयर है, बहुत से आला किस्म के प्लेयर है। ऐसे 15 मैच के अंदर करीबन 19 के वजह से 220 रन किए हुए, ऐसे 7 विकेट निकाले हुए। बॉलिंग से एक, एक आधी ओवर्स करवा सकते हैं, एक दो ओवर्स करवा सकते हैं, बाकी बैटिंग से अच्छा, अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो अशरी एक अच्छी पिक बनेंगे, इनको हम लोग जरूर लेके जाएंगे। यहाँ से आरिफ यूसुफ, यूसुफ को आप लोग एज अ डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो। 55 मैच के अंदर 48 ओवर्स है, ऑफ स्पिन गेंदबाजी करवा लेता है, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेता है। टोटल एक सौ तैंतीस पॉइंट पाँच ओवर्स की गेंदबाजी कर चुका है, करीबन 16 के एवरेज से 501 रन भी कर चुका है। बैटिंग से बॉलिंग से दोनों इसे अच्छा एडवांटेज देगा। बात करें यहाँ पर यहाँ मोहम्मद ऐमान जोकान, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले, इवन यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर भी आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो। 43 मैचेस खेले, जहाँ पर लेफ्ट आर्म और ऑफ स्पिन गेंदबाजी करते हुए उन्होंने 29 विकेट निकाली, छियासठ पॉइंट दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, साथ में करीबन 19 के वजह से ऐसा पाँच सौ छन्नू यानी कि फाइव नाइन्टी सिक्स रन भी किए हुए हैं। तो बैटिंग से बॉलिंग से दोनों इसे एडवांटेज दे सकता है, इनको आप लोग as a captain vice captain के तौर पर ट्राई कर सकते हो। लेकिन यहाँ से आपकी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम के अंदर कैप्टन आपके का अकरम मलिक रहने चाहिए, जो कि आपके लिए सेफ भी रहेंगे और एक अच्छा एडवांटेज भी देते हुए नजर आ सकते हैं। फोर्टी सिक्स मैच के अंदर करीबन तेईस की वजह से छः सौ अट्ठारह रन किए हुए, साथ में यहाँ से फोर्टी वन विकेट्स निकाले उन्होंने एक सौ तेरह पॉइंट एक ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। तो हर एक मैच के अंदर ऐसे दो से चार ओवर्स करवा सकते हैं। और बैटिंग की बात करें तो बैटिंग से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी करवा सकते हैं। हालांकि ये बंदा यहाँ से ओपन भी कर सकता है, यानी कि ओपनिंग में भी आ सकता है। अकरम मलिक तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, इवन कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए सबसे बेस्ट पिक रहेगा। शा, शाहिर शामिल की बात करो तो पिछली टूर्नामेंट में कुछ अच्छा किया, फोर्टी थ्री मैच के अंदर करीबन चौदह की वजह से तीन सौ छन्नू रन है, साथ में ऐसे चौंतीस विकेट निकाले उन्होंने निन्यानवे पॉइंट तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। ऑफ स्पिन गेंदबाजी करवा लेते हैं, ऐसे राइट हैंड राइट हैंडेड बैटिंग करवाते हुए नजर आएंगे, एक आधी ओवर्स करवा सकते हैं, एक से दो ओवर्स करवा सकते हैं। बात करें ऐसे आदम मलिक की इस्माइल जो कि पैंतीस मैच के अंदर तेईस विकेट निकाले हो, तो इनको डिफरेंशियल वे में ट्राई कर सकते हो। बैटिंग से यहाँ से ठीक ठाक स्कोर कर लेता है, तो ऐसे अगर बैटिंग नहीं आएगी तो फिर इनसे कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन बैटिंग आएगी तो ऐसे थोड़े बहुत रन मार के भी दे सकता है। तो ऐसे इनको एज ए डिफरेंशियल में ट्राई करना है। दारविश बहरीन को मैं स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, इनको आपको थोड़े से रिस्की खेलो, ग्रैंड लीग वगैरह खेलो तभी ट्राई करोगे। यहाँ से मोहम्मद आरस आदमी को आप लोग ट्राई कर सकते हो, अठारह मैच के अंदर तेरह विकेट है, पचहत्तर रन किए हुए, तो बैटिंग से बॉलिंग से एडवांटेज दे सकते हैं। बैटिंग से तो कोई उम्मीद मत करिएगा, हालांकि ओवर्स हर एक मैच के अंदर यहाँ से दो से तीन ओवर्स करवा सकते हैं। बात करें मोहम्मद इरफान अजी अजीरुल जैमी जो कि सत्रह मैच के अंदर सत्रह विकेट है, अड़तीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो से तीन ओवर्स करवाएंगे, ऐसे लेग स्पिन गेंदबाजी करवा लेते हैं, मिडल ओवर्स वगैरह में आएंगे तो इनको भी एज ए डिफरेंशियल में ट्राई करोगे। और यहाँ से ये ये तीनों में से किसी एक या दो बॉलर्स को आपको लेना है। यहाँ से मोहम्मद इरफान अरीजुर अरीज अरुल जैमी या फिर ऐसे अजरी बिन अब्दुल्ला या फिर ऐसे मोहम्मद नूर फ़खरुल, इसमें से आपसे एक से दो बॉलर्स आपको लेने और डिसाइड कर लीजिएगा, क्योंकि तीनों का परफॉर्मेंस खास तौर पर सेम रहा है। बेंच में से अगर कोई भी खेलता है तो इनके अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल टीम फाइनल अपडेट वगैरह वहीं पर मिल जाती है। एनजीएस की बात करें तो ऐसे मोहम्मद फारिस सिकंदर और ऐसे मोहम्मद बहरीन दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। देखो फारिक सिकंदर की बात करें तो काफ़ी ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, थोड़ा सा हिट एंड मिस टाइप का है, लेकिन जब भी खेलेगा तब ऐसे साठ से सत्तर रन वाला स्कोर इनकी तरफ से आ सकता है। और अगर ऐसे एन जी एस पहले बैटिंग करवा लेती है तो आप इनके ऊपर कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का रिस्क ले सकते हो। बाकी बहरीन एक वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। मोहम्मद बहरीन की बात करूँ तो ये भी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस हो सकती है। बाईस मैच के अंदर करीबन तेईस की वजह से तीन सौ नौ रन है, साथ में ऐसे चौदह विकेट उन्होंने निकाले, चौवालीस पॉइंट पाँच ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी ऐसे पावर प्ले वगैरह में वो गेंदबाजी कर सकते हैं। अम्मार यूसरी ने पंद्रह मैच के अंदर करीबन इक्कीस की वजह से दो सौ उनसत्तर रन किए हुए लेग स्पिन गेंदबाजी करवा लेते हैं, ऐसे पच्चीस विकेट निकाले उन्होंने पंद्रह मैच के अंदर। तो एज अ प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक, इवन यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए ऐसे अम्मार यूसरी भी आपके लिए बेहतर पिक रह सकती है। बाकी मोहम्मद हजीक की बात करें तो तेरह मैच के अंदर करीबन सत्रह के वजह से एक सौ एक रन है, ग्यारह विकेट है। एज ए डिफरेंशियल वे में आपको ट्राई करना है। बाकी सैफुल खान को मैं शायद स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट ना करूँ तो इनको थोड़ा रिस्की खेलो तो ट्राई करिएगा। बाकी मोहम्मद यूसरी आपकी टीम के अंदर डेफिनेटली रहना चाहिए। इक्कीस मैच के लिए जहाँ पर तैंतीस विकेट निकाले उन्होंने।
और साथ में ऐसे करीबन चौदह के एवरेज से एक सौ बासठ रन भी किए हो। तो बैटिंग ठीक ठाक करवा लेते हैं, जब भी मौका मिलेगा तब ऐसे बैटिंग से भी अच्छा कर सकते हैं। साथ में ऐसे ओवर्स हर एक मैच के अंदर चार पूरी करवा सकते हैं। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी, ऐसे विकेट टेकिंग कैपेसिटी उनकी ज़बरदस्त है। तो हर एक मैच के अंदर यहाँ से एक से दो विकेट्स की उम्मीद रख सकते हैं हम लोग, इनको ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से हदीप इरवान आपके लिए एक बेहतर पिक रह सकती है, इनको डेफिनेटली लेके जाना है। राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ यहाँ से right right arm medium medium fast गेंदबाज है। बाईस मैच के अंदर तेईस विकेट निकाले हुआ बल्लेबाज। यहाँ से बात करो फ़खरुल फैरूज की तो कि उन्नीस मैच के अंदर उन्नीस विकेट है। तो एज अ प्लेयर यहाँ से दोनों में से किसी एक को आप लोग ट्राई कर सकते हो, हदीप इरवान या फिर ऐसे फ़खरुल फारूज, या फिर आप दोनों के साथ जाना तो, तो दोनों को भी लेके जा सकते हो। बाकी बात करें ऐसे डेनियल हवारी जो कि तीस मैच के अंदर पाँच विकेट है, तो एज ए डिफरेंशियल वे में ट्राई करना है। स्मॉल के लिए शायद मैं सजेस्ट ना करूँ। बाकी मोहम्मद जिमी रिस्की रहेंगे, ऐसे मोहम्मद यूसुफ को आप लोग ट्राई कर सकते हो। एज ए डिफरेंशियल चौदह मैच के अंदर ग्यारह विकेट है, छत्तीस ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है, तो हर एक मैच के अंदर ऐसे दो से तीन ओवर्स करवाता हुआ नजर आएगा। लेफ्ट आर्म स्पिन स्पिन गेंदबाजी करवा लेता है और ऐसे मिडल ओवर्स वगैरह में टीम को जरूरत है उस हिसाब से ऐसे दो से तीन ओवर्स करवा सकता है। बेंच में से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके अपडेट और टीम वगैरह आपको telegram channel में मिलेंगी, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो ऐसे मैं एम फारिस सिकंदर के साथ जाऊंगा, सेफ्टी की भी रहेंगे और काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है ऐसे, इनसे एक बड़े परफॉर्मेंस की उम्मीद भी रहेगी। बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो ऐसे एम ऐमान जकवान, यहाँ से मोहम्मद बहरीन, मोहम्मद हजीक और यहाँ से ए you, Yusri हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो ऐसे ए मलिक रहेंगे, यहाँ से एच इरवान और मैंने यहाँ से एम यूसरी को लिया हुआ है। आप लोग चाहे तो ऐसे एम एफ असरी को भी ट्राई कर सकते हो। बाकी बॉलिंग सेक्शन में से ऐसे ए यूसुफ रहेंगे, एस शामिल रहेंगे और यहाँ से एम यूसुफ रहेंगे, तो दोनों ही यूसुफ को मैंने लिया हुआ है। बाकी ऑप्शंस की बात करूँ तो ऑप्शन ऐसे डी बहरीन वगैरह को ट्राई करना चाहो तो अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। टीम की बात करूँ तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन रहेंगे हमारे यहाँ से अकरम मलिक और वाइस कैप्टन की बात करूँ तो मैंने यहाँ से ए यूसरी को वाइस कैप्टनशिप दी हुई है। ऑप्शंस ऑप्शंस मैंने ऑलरेडी सारे मैंने आपको वीडियो के अंदर बता दिए, तो आपको अगर कोई चेंजेस करना चाहो, कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करना चाहो या फिर कोई प्लेयर को चेंज करना चाहो तो आपको वीडियो एक बार अच्छे से देखना है। बाकी आ, मेरी टीम अभी के लिए कुछ इस तरह से रह सकती है। बाकी याद रहे कि ये जो टीम है ये ये आपको डेमो टीम है। बाकी फाइनल टीम आपको कहाँ पर मिलेगी तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो बाकी यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ये टूर्नामेंट तो हम लोग पूरी कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ आपको ऐसे जिम्बाब्वे टी टेन के वीडियोज मिल जाएंगे, ऐसे बुखातिर फिफ्टी ओवर्स के वीडियोज़ मिल जाएंगे, ऐसे आईसीसी इंटरनेशनल टी टेन के लिए सॉरी ईसीसी इंटरनेशनल टी टेन खेली जा रही है उसके मैचेस के भी वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो बहुत सारी नई टूर्नामेंट भी शुरू होने वाली, यहाँ से के सी ए मैच भी बहुत जल्द शुरू होगी। तो ये सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में यहाँ से telegram channel से ज्वाइन हो जाना है, क्योंकि अपडेट वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो वही दोनों काम कर लेना, बाकी पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छे से टीम बनाओ, अच्छी सी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।